bollywood के सबसे चहेते हीरो में से एक ritikrosan और साल 2023 में bollywood को उसके बुरे दिनों से निकाल करके एक नए युग की शुरुआत करने वाली pathan मूवी देने वाले सिद्धार्थ आनंद की मोस्ट अवेटेड मूवी जो कि एरियल एक्शन से भरपूर है, बोले तो हवाई मारधाड़ से भरी हुई है fighter मूवी का ट्रेलर रिलीज कर दिया गया। और जैसा कि इसके टीजर ने उम्मीदें जगाई थी, ट्रेलर उस पर पूरी की पूरी तरह से खरा उतरता है। भाई साहब, इसमें वीएफएक्स वास्तविक रूप से hollywood के टक्कर का और अब एक काफी सुखद संकेत है इंडियन सिनेमा के लिए कि यहां पर हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि हमें hollywood के स्टाइल का वीएफएक्स, साउंड इफेक्ट और सा नहीं नहीं स्टोरी नहीं, अभी भी स्टोरी नहीं मिल रही, उस पर बात करेंगे। fighter मूवी ने काफ़ी निराश किया स्टोरी बेस पर, लेकिन कुल मिलाकर के क्वालिटी बेस अगर हम कहें, इसकी सिनेमेटोग्राफी की बात करें या, या फिर इसके विजुअल्स की बात करें, सब कुछ बेस्ट है। वो होगा क्यों नहीं बेस्ट, क्योंकि ये इसकी जो वीएफएक्स, इसके विजुअल्स हैं जो किस टीम ने तैयार किया आपको पता है, वही hollywood की मूवी में जो काम करती है डबल नेगेटिव की टीम ने, जिसने अभी हाल ही में गॉडजिला और कॉन्ग मूवी में काम किया और कई सारी hollywood की मूवी में काम कर चुके हैं। ये एकदम से रियलिस्टिक लगते हैं, आपको कहीं से भी ये बनावटी नहीं लगेंगे। कम से कम ट्रेलर में तो ये ऐसा ही दिख रहा है कि बस गूज बम्स देने वाला, और अगर आप थ्री डी में देखेंगे तो आप यकीन मानो कि आप कुर्सी से गोल गोल घूम जाएंगे। साथ ही साथ इस मूवी की जो सबसे बड़ी खासियत है वो है इसके डायलॉग्स, जो कि यहाँ पर एडिटिंग में बेहद चतुरता के साथ कट करके डाल दिए गए हैं, जो आपके अंदर पैट्रियोटिज्म, देशभक्ति की भावना को एकदम से भर देंगे कूट कूट कर, और अचानक से आपके मुंह से भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद बस निकलते निकलते चले जाएंगे। तो सोचिए ये सब जब थिएटर में होगा तो थिएटर क्या बन जाएंगे। जी हाँ, जिस तरह से pathan ने थिएटर्स को स्टेडियम बना डाला था, वहीं fighter मूवी अब थिएटर्स को जंग का मैदान बनाने वाली, जहां हर एक ऑडियंस होगा भारत का सच्चा सिपाही और जिसका खून उबल रहा होगा देशभक्ति के भयंकर वाले जज्बे के साथ। तो मूवी के ट्रेलर की काफी ज्यादा मैंने बड़ाई कर दी है। इसकी जो नेगेटिव बात है वो ये है कि इसमें स्टोरी को लगभग पूरा का पूरा रिवील कर दिया गया है। आप इसको एक दो बार देखोगे, थोड़ा समझोगे और आपको कहानी का पता चल जाएगा। वैसे ट्रेलर में दिखाया गया है कि कहानी पुलवामा अटैक पर आधारित होने वाली, जिसमें हमारे 40 जवान मारे गए थे, फिर इसके बाद एयर स्ट्राइक की गई थी। हालांकि इसमें रियलिस्टिक ट्विस्ट डाला जरूर गया है, लेकिन वास्तविक रूप से देखें तो कहानी इस पर पूरी तरह से डिपेंड नहीं है, क्योंकि एयर स्ट्राइक इसमें तेजस के द्वारा करती हुई दिखाई गई है, जबकि इसमें जो एक्टर्स हैं वो सुखोई 30 विमान के साथ उड़ते हुए दिखाए गए। यानी कि इसमें स्टोरी एक रियल कहानी के ऊपर तो है, लेकिन वो बस एक इवेंट के तौर पर, और इसमें फिर मसाला मूवी बना करके इसको दिखाया गया है, जिसमें पाकिस्तान की ओर से फाल्कन जो कि उसने अमेरिका से खरीदी थी वो वाले विमान में उड़ते दिखाई देंगे, और हमने जो विमान सुखोई रूस से खरीदे थे वो विमान लड़ते दिखाई देंगे। लेकिन इसके नेगेटिव की जो बात कर रहे हैं, बस नेगेटिव वही है कि इसमें स्टोरी कुछ हमें ऐसी खास नहीं दिख रही है। भाई आप पाकिस्तान को कोस कोस कर कब तक मूवी को बनाते रहोगे। अगर आपको hollywood का टक्कर का सिनेमा बनाना है तो आपको कुछ फिक्शनल चीजें लानी पड़ेंगी जो आपकी कल्पना से ऊपर की चीज हो जाए। अब bollywood में पाकिस्तान को कोसने वाली तमाम मूवी बन चुकी हैं और दूसरी चीज है कि इस ट्रेलर में बहुत सारी स्टोरी को रिवील कर दिया गया है, तो थिएटर क्यों जाएंगे लोग बाग देखने। हालांकि अगर मूवी को bollywood स्टाइल में देखा जाए तो मूवी परफेक्ट है, पूरी देशभक्ति की भावना है, पाकिस्तान है, हिंदुस्तान है, जय हिंद के नारे हैं, आर्मी है, बोले तो एयरफोर्स है, लड़ाई है और साथ साथ इसमें लव स्टोरी भी है। अगर ट्रेलर को देखा जाए तो ट्रेलर एक मूवी की तरह चलता है, जैसे एक फास्ट फॉरवर्ड में पूरी की पूरी मूवी चला दी गई हो। शुरुआत में कैरेक्टर का इंट्रोडक्शन होता है, anilkapoor साहब आते हैं और बताते हैं कि भाई एक क्विक रिस्पॉन्स टीम बनाई गई है एयरफोर्स के कुछ चुनिंदा एविएटर्स को लेकर के, और उनको वो इंस्ट्रक्शन देते हैं कि एक दूसरे को समझ लीजिए, एक दूसरे के साथ वक्त बिताइए, दोस्ती बनाइए, ताकि आप मिशन में ये सब चीज़ें काम आ सकें। और शायद इसी सब के दौरान dipikapadukone और ritikrosan एक दूसरे के करीब आते हैं, उनके बीच प्यार का एंगल बनता है। जैसा कि इसमें एक दृश्य भी दिखाया गया है कि जब वो जम्मू घूमने के लिए dipikapadukone ritikrosan को कहती है तो ritikrosan एक चुटीला सा, एक चुटीला सा क्वेश्चन पूछती है कि क्या ये तुम्हारे एक्स का शहर है, तो dipikapadukone कहती है कि नहीं, एक्स का नहीं, शायद नेक्स्ट का हो सकता है। यानी इसमें देशभक्ति के डायलॉग भी हैं, साथ ही एक्टर्स की आपस की मीठी नोकझोंक भी है। और फिर इसी दौरान लव स्टोरी क्रिएट होती है, कुछ गाने शूट होते हैं, कुछ ज़्यादा ही बोल्ड सीन्स आते हैं और फिर सेकंड हाफ में एकदम से सिनेरियो चेंज हो जाता है, जबकि इनकी ही टीम का कोई एक व्यक्ति शायद मिशन पूरा करते समय पकड़ा जाता है, क्योंकि ट्रेलर में जय हिंद का जो सिक्वल आता है बार बार बोला जाता है, उसमें एक व्यक्ति इन्हीं की टीम का पाकिस्तान की गिरफ्त में दिखाई देता है। वो शायद अभिनंदन वाला कोई केस का इसमें ट्विस्ट डाल दिया गया है, वहां से शायद ये मूवी चेंज हो जाती है, वो शहीद होता है और फिर यहाँ पर एक मिशन को एक बदले की तरह लिया जाता है और वहां से फिर मूवी का सीरियस टोन शुरू हो जाता है। और जो बताया जा रहा है कि इंडिया की पहली एरियल एक्शन वाली मूवी है वो यहाँ से शुरू होता है, यानी सेकंड हाफ से शुरू होगा। कुल मिलाकर के मूवी में सब कुछ है, मसाला है, रोमांस है, ड्रामा है, देशभक्ति भी है, पाकिस्तान भी है, हिंदुस्तान भी है। तो कुल मिलाकर के ये पूरी तरह से एक bollywood के स्टाइल की मूवी है। हालांकि इसमें hollywood स्टाइल के वीएफएक्स और बाकी सब टेक्निकल चीजें डालने की कोशिश जरूर की गई, वो जिसमें कि सफल भी हुए हैं मेकर्स, लेकिन स्टोरी टाइप अगर देखा जाए तो ये कितना क्लिक कर पाती है लोगों को, इस बारे में थोड़ा कहना मुश्किल है। और वैसे भी अभी आप देख लीजिए कि रिलीज के इसके लगभग दस ही दिन रह गए हैं, पच्चीस जनवरी को रिलीज होने वाली है और इसकी कोई हाइप ही नहीं बन पा रही है, आम लोगों के बीच इसकी कोई चर्चा ही नहीं है। आप गणतंत्र दिवस के अवसर पर इस मूवी को रिलीज करने जा रहे हैं तो आपको इसका इतना ज्यादा प्रमोशन तो करना चाहिए कि लोगों से कनेक्ट हो सकें। भाई जनता भी अब समझदार हो गई है, अगर वो सिनेमा के नाम से थिएटर जा रही है तो वो सिनेमा ही देखना चाहती है। वहां पाकिस्तान को गरियाने का काम तो हमारी न्यूज चैनल्स कर ही रहे हैं। तो जब हम एक तरफ तो चर्चा करते हैं कि hollywood को टक्कर देना और दूसरी तरफ हम भाई टिपिकल bollywood स्टाइल की स्टोरी लेकर के आ जाती है। आपको थोड़ी सी स्टोरी में भी नयापन लाना पड़ेगा, थोड़ी फिक्शनल चीजें लाइए। तो अब ऑडियंस को ना समझ मत समझिए। कुल मिलाकर के मूवी में खर्चा काफी किया गया है, क्वालिटी अच्छी है, स्टोरी अगर जनता को क्लिक करेगी तब तो मूवी चल जाएगी, बाकी आप लोग बताइए कि आपको इसका ट्रेलर कैसा लगा और जो कुछ मैंने वीडियो में बताया है उस पर आपके क्या क्या विचार है, तो कमेंट करके बताइए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।